मानसून में रहना है हेल्दी तो अपनाएं ये 5 टिप्स मोसमी बिमारियां भागेंगी कोसो दूर नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार दिक स्वागत है दोस्तों अगर आप इस चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें फलों और सबजियों को अच्छे से धोएं नमबर एक मानसून के दोरान नमी बढ़ने के कारण फल और सबजियों में बैक्टिरिया तेजी से पनपते हैं ऐसे में इने अच्छे से धोएं नमबर दो सभी फलों और सबजियों को बहते पानी के नीचे अच्छे से धोएं नमबर तीन सक्त छिलके वाले फलों और सबजियों की सतह को साफ करने के लिए वेजिटेबल ब्रश का प्रयोग करें 4. हरी पत्तेदार सबजियों को धोने से पहले उन्हें नमक के पानी या सिर्के के घोल में कुछ मिनट तक भिगो दें खाना ठीक से पकाएं 1. सही तापमान पर खाना पकाने से हानिकारक बैक्टीरिया मर जाते हैं ऐसे में खाने को अच्छे से पकाएं 2. सुनिश्चित करें कि सभी मास, पोल्ट्री और सी फूड अच्छे से पकाएं गएं 3. कच्चे या अद पके अंडे खाने से बचें 4. खाने से पहले बचे हुए खाने को तब तक गरम करें जब तक वह गरम ना हो जाए 5. मानसुन के दोरान परदोशित जल के कारण बिमारिया हो सकती हैं ऐसे में सवच पानी पिएं 2. हमेशा उबला हुआ, फिल्टर किया हुआ या बोतल बंद पानी पिएं खाने को सही तरीके से स्टोर करें 1. मानसुन में इस बात का ध्यान रखें कि खाना सही से स्टोर करना चाहिए नहीं तो आप कंबीर बिमारियों की चपेट में आ सकते हैं 2. नमी और कीटों के संपरक से बचने के लिए पके हुए भोजन को एक्स्ट्रा टाइट कंटेनर में रखें 2. रसोई घर की स्वच्चता बनाए रखें खाना चूने से पहले अपने हाथ साबुन और पानी से धोएं 2. रसोई की स्टों, बर्दनों और कटिंग बोड को गरं करके साबुन वाले पानी में या किटानू नाशा घोल से साफ करें 3. कूडे दान को नियमित रूप से धकें और खाली करें हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताएं अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाज